तो दोस्तों अपने मोबाइल की स्क्रीन पर मैं आ चुका हूँ, ठीक है। मोबाइल की स्क्रीन पर आने के बाद आप लोगों को भी आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है और आप टाइप कर देना है board of examination and seafarer trust, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ board of examination and seafarer trust. और ये जो इनका फर्स्ट वेबसाइट है board of examination and seafarer trust का, board of examination and seafarer trust का जो फर्स्ट वेबसाइट है उसी वाले वेबसाइट पर आपको कर देना है क्लिक। और सबसे पहले याद रखिए जो मैं आपको बात बता रहा हूँ उसको ध्यान से समझिए। Gp Rating और CCMC का जो रिपीटर का फॉर्म है वो मेरे को पहले कंफर्म नहीं था कि ये फॉर्म आया है कि इसी फॉर्म को फिलअप करना है, ठीक है। मेरे को कंफर्म नहीं था, लेकिन तीन चार लड़कों ने मेरे को फॉर्म फिलअप करके भेजा रीचेक करने के लिए कि अंसारी भाई ये फॉर्म रीचेक कर लो कि हम लोग का फॉर्म सही भरा है कि नहीं। तब उनसे मैंने क्वेश्चन किया कि भाई ये क्या रिपीटर का जो अभी रिज़ल्ट पंद्रह या दस दिन पहले जो रिज़ल्ट आया उसी का ये फॉर्म है क्या, जनवरी टू जून वाले बैच का ही ये फॉर्म है क्या रिपीटर का? तब उन्होंने बताया कि हाँ। तो फिर मैंने पूछा कि अरे भाई यार कॉलेज से एक बार रीचेक कर लो कि कॉलेज वाले बोल रहे हैं कि नहीं कि यही फॉर्म है कि नहीं। तो उन्होंने बोला कि नहीं भाई कॉलेज वाले ही ने बोला है कि नहीं यही फॉर्म है, ये फॉर्म भर के भेज दो। तब मैं जाकर ये वीडियो बना रहा हूँ। एक बार मैं फिर आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग एक बार अपने कॉलेज में भी वेरीफाई कर लें और कॉलेज में पूछ लें कि ऐसा ऐसा बात है, यानी जो रिपीटर का फॉर्म आया है कि नहीं आया है, क्योंकि कॉलेज वाले भाई कॉलेज का है तो कॉलेज वाले से ही आपको एक बार वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये मैं लड़के तीन चार लड़के ने मेरे को बोला पर्सनली कि भाई इस पर वीडियो बना दो, यही फॉर्म है, कॉलेज ने हमको बताया, तभी जाकर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। बहुत लड़के ये भी मेरे से कमेंट में किए हैं, वो मेरे से बार बार पूछ रहे थे कि भाई रिपीटर का फॉर्म कब आएगा, कैसे अप्लाई करना है, कैसे क्या होगा, एग्ज़ाम कैसे होगा, इस पर आप एक वीडियो बनाओ। तो मैंने उनसे बोला कि भाई एक बार आप कॉलेज में फ़ोन करके पता कर लो अपने, वो बता देंगे। तो वो बोल रहे हैं कि भाई कॉलेज में पता करने के बाद कुछ कॉलेज बोल रहे हैं कि हमको पता नहीं है, और कुछ कॉलेज बोल रहे हैं कि आप वेबसाइट पर जाओ और वहाँ पर फॉर्म आएगा तो फॉर्म भर देना, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को कंफर्म कर लेना है अपने कॉलेज से कि भाई ये फॉर्म यही फॉर्म है कि नहीं, ठीक है। नहीं तो आप लोग मेरे पर ब्लेम लगाओगे, अरे यार अंसारी भाई ये फॉर्म नहीं है ऐसा वैसा, ठीक है। तो एक बार आपको कॉलेज से तीन चार लड़कों ने मेरे को कंफर्म किया, इसीलिए मैं बना दिया कि भाई आपका ही भला हो जाए। अगर मान लीजिएगा अगर कॉलेज बोलते हैं कि भाई मेरे को कुछ पता नहीं है, आप समझो, तो आपको ये फॉर्म भर देना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है। देखिए जो Gp Rating और CCMC का रिपीटर का एग्ज़ाम था ना, उसका जो last date था ना वो शायद अगस्त तक था, ठीक है, इकतीस अगस्त तक था, लेकिन अब उसको एक्सटेंड करके छः September तक कर दिया गया है। तो आज आपका चौबीस अगस्त है, तो अभी भी आपके पास टाइम है, छः September तक last date है, ठीक है।
उसके बाद और दूसरी इन्फॉर्मेशन ये है कि मार्च में जो लड़के 2022 में Gp Rating और CCMC का रिपीटर का एग्ज़ाम दिए थे, उनका जो सर्टिफिकेट है वो डिस्पैच हो गया है बाई कोरियर, तो उनको मिल जाएगा उनके एड्रेस पर, ठीक है। और ये देखिए, ये जो नोटिफिकेशन आया हुआ है फॉर Gp Rating और CCMC repeater candidate September इतना, इसको आपको क्या कर लेना है, पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद ये आप जैसे ही पढ़ लेंगे, पढ़ने के बाद आपको सबसे पहले चलिए मैं आपको इसको पढ़ कर दिखा देता हूँ कि इसको क्या करना है। तो इस वाले आइकन पर आपको क्या कर देना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, उस पीडीएफ को ध्यान से आप लोग को पढ़ लेना है, ठीक है। मेरा मकसद ये है इस पीडीएफ को डाउनलोड करने का कि आपको ये जो फॉर्म है वो भेजना कहाँ है, ठीक है। ये आपको फॉर्म जो है इस वाले एड्रेस पर आपको पूरा फॉर्म फिलअप कर देना है और फॉर्म फिलअप करके आपको इस एड्रेस पर क्या करना है, तो आपको स्पीड पोस्ट या आपको स्पीड पोस्ट द्वारा ही करना है, ठीक है। ठीक है, देखिए मैंने आपको यही बताया था कि जो उनका Last date था वो 30 जुलाई तक था, लेकिन अब उसको एक्सटेंड करके क्या कर दिया गया है, 6 September तक कर दिया गया है, ठीक है। तो ये इसका ये है, ठीक है। अब चलिए, अब इसके साथ साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट लगाना है वो भी हम लोग आप देख सकते हैं, ठीक है। और पेमेंट कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा फॉर्म भरने में, ठीक है। और देखिए इसके साथ क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, तो ये वाला डॉक्यूमेंट चाहिए। The candidate must attach self attested copy for her passport, first page, personal detail and last post for address the application form. यानी उसके साथ साथ आपको पासपोर्ट का फॉर्म लगाना ज़रूरी है। और कौन सा फॉर्म आपको फिलअप करना है, यही दो सात बारह दो हज़ार इक्कीस वाला। अब लड़के बोलेंगे अरे सर इसमें तो सात बारह दो हज़ार इक्कीस लिखा है और हम लोग का तो एग्ज़ाम तो बाईस में है, तो ये फॉर्म कहाँ से हुआ? तो इन्होंने लिखा हुआ है वही फॉर्म है, ठीक है। ये होने के बाद फिर हम लोग बैक आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर आप Gp Rating में फ़ेल हुए हैं तो ये आपको फॉर्म डाउनलोड करना है, अगर आप CCMC में फ़ेल हुए हैं तो ये फॉर्म आपको डाउनलोड करना है। तो हम लोग Gp Rating में है तो Gp Rating का हम लोग क्या कर लेते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। Gp Rating का फॉर्म डाउनलोड करने के बाद फॉर्म कुछ इस प्रकार हमारा खुलेगा। तो अब आप इसको ध्यान से देखेंगे और समझेंगे, ठीक है। देखिए वही बात था, इसीलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया डेट वाला। ये board of examination and seafarer trust की जो फॉर्म है यहाँ पर, ठीक है। फिर मैं एक बार फॉर्म फिलअप करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप अपने कॉलेज से एक बार पता कर लेंगे, ठीक है। अगर पता नहीं करेंगे तो फिर आप लोग मेरे को ब्लेम करेंगे, अरे यार सारी भाई ऐसा हो गया चाहे वैसा हो गया। मेरे को तीन चार लड़कों ने पूरा कंफर्म करके बताया है कि नहीं अंसारी भाई एकदम हम लोगों ने फॉर्म भर दिया है, ये बात सही है कि यही फॉर्म है, कॉलेज वाले बोले हैं, तभी मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूँ। नहीं तो दस दिन से रिजल्ट आया हुआ है, मैं चाहता तो उसी दिन भी वीडियो बना सकता था, लेकिन आप एक बार अपने कॉलेज से कंफर्म कर लीजिएगा। अगर आपको कॉलेज अगर हेल्प नहीं कर रहा है तब आप ये फॉर्म भरिए, ठीक है।
एग्ज़ाम देखिए month appearing for the examination, ठीक है, आप यहाँ पर September डाल दीजिएगा, ठीक है, ईयर 2022 डाल दीजिएगा। एग्ज़ाम सेंटर अगर आप मुंबई में देना चाहते हैं, कोलकाता में देना चाहते हैं, चेन्नई में, माने जहाँ आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं वहाँ आप डाल सकते हैं। अब इसमें भी एक लड़के का कन्फ्यूज़न है, बहुत सारे लड़कों का कि भाई हमारा कॉलेज मुंबई में है और हम कोलकाता एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। बहुत लड़कों का कन्फ्यूज़न है भाई हमारा जो है सेंटर है, यानी हमने पिछली दफ़ा हमारा कॉलेज कोलकाता में था, अब मैं मुंबई में देना चाहता हूँ तो दे सकता हूँ, दे सकता हूँ। ये आप जहाँ सेंटर डालिएगा वहीं पर आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब देखिए name of in a pub passport, यानी आपका पासपोर्ट में क्या नाम है उस हिसाब से आपको क्या करना है, यहाँ पर फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है, यानी अपना नाम पासपोर्ट के अकॉर्डिंग फिलअप करना है। आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना है, इंडोस नंबर आपको डालना है, कैंडिडेट कोड नंबर। अब बहुत लड़के पूछेंगे कि भाई कैंडिडेट कोड नंबर क्या है, तो आप अपना एडमिट कार्ड निकालिए। एडमिट कार्ड जो आपने एग्ज़ाम दिया था फ्रेश टाइम में उसमें लिखा होगा कोड नंबर, ठीक है, तो वही कैंडिडेट कोड नंबर होता है, ठीक है, यहाँ पर इसको डाल दीजिएगा। नंबर ऑफ अटेम्प्ट यहाँ पर आपको वन डालना है, ठीक है। पहली दफ़ा एग्ज़ाम दे रहे हैं, फर्स्ट टाइम जो एग्ज़ाम दिए थे वो आप फ्रेशर हुए हैं और ये नंबर ऑफ अटेम्प्ट वन हुआ, ठीक है, तो वन डालिएगा। अगर दूसरी बार माने फेल होकर आप दूसरी बार एग्ज़ाम दे रहे हैं, यानी कहने का मतलब है कि पहली बार एग्ज़ाम दिए तो फ्रेशर, एक बार फेल हो गए तो एक एटम, दो बार फेल हो गए तो दो एटम, ठीक है। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट नेम आपको अपने कॉलेज का नाम यहाँ पर डालना है, पासपोर्ट नंबर आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है, और ब्लैक पेन से लिखिएगा तो बेस्ट रहेगा, ठीक है। उसके बाद रोल नंबर, यहाँ पर आपको कुछ नहीं डालना है, इसको छोड़ देना है, ब्लैंक छोड़ देना है, ठीक है, क्योंकि ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको अपना कलर साइज का फोटोग्राफ, देखिए क्या लिखा है, affix your latest photograph with the plain background uniform without cap. कहने का मतलब है कि वाइट बैकग्राउंड और वाइट शर्ट यानी वाइट यूनिफॉर्म में डालिएगा और उसका जो साइज होना चाहिए तीस एम एम गुणे चालीस एम एम होना चाहिए और आपके सर पर कैप नहीं होना चाहिए, ठीक है। पेमेंट में बताऊंगा कैसे करना है। सबसे पहले ये देखिए जो स्कैनर होता है ना, इसको स्कैन करना है। अब देख लीजिए पेमेंट कैसे करना है, मैंने बहुत पहले ही वीडियो बना दिया है, लेकिन आप लोग बार बार कमेंट करते हैं तो बार बार मेरे को एक ही वीडियो बनाना पड़ता है। मान लीजिए कि आप जीएसके ऑनलाइन में फेल हैं तो आपको तीन सौ रुपये का स्कैन करना है, यहाँ से मैंने अपना स्कैनर से गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम द्वारा स्कैन करके तीन सौ रुपये पेमेंट कर देना है। अगर एम ई के में फेल है तो तीन सौ, जी एस के प्रैक्टिकल में तो पाँच सौ, मैंने सबका रेट बताया। अब कहने का मतलब है कि कोई कोई लड़का एम ई के और जी एस के ऑनलाइन दोनों में फेल है तो तीन सौ, तीन सौ, छः सौ रुपये का एक के बार पेमेंट करना है। ये नहीं कि तीन सौ, तीन सौ अलग अलग पेमेंट करना है, एक ही बार छः सौ का पेमेंट कर देना है। अगर मान लीजिए कि चारों चीज़ में फेल है तो तीन सौ, तीन सौ, छः सौ और साढ़े पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, ग्यारह सौ, तो ग्यारह सौ, छः सौ, सत्रह सौ, तो सत्रह सौ रुपये का पेमेंट करना है, ठीक है। पेमेंट कीजिएगा तो फ़ोनपे, गूगल पेमेंट कीजिएगा तो उसका ट्रांजैक्शन आईडी निकलेगा, इसको नहीं भरना है क्योंकि ये आपका ये आपका इंस्टीट्यूट, ये ऑफिस का द्वारा भरा जाएगा, तो इसको आपको इसी तरह छोड़ देना है। तो फ़ोन पे गूगल पेमेंट द्वारा कीजिएगा तो आपका जो ट्रांजैक्शन आईडी निकलेगा, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप डीडी भी बनवा सकते हैं, लेकिन डीडी अब आज के डेट में डीडी क्यों बनवाइएगा, आप डायरेक्ट ऑनलाइन कीजिए। तो उसका यूपीआई या यूटीआई नंबर वही ट्रांजैक्शन नंबर है, इसको यहाँ पर भर दीजिएगा, कितना पेमेंट किया वो भर दीजिएगा, किस डेट में पेमेंट किया वो भर दीजिएगा। अब बहुत लड़के बोलेंगे भाई हमको फॉर्म भेजना है परसों और आज हमने पेमेंट किया तो किस डेट डालो, अरे भाई जिस दिन आपने पेमेंट किया उसी का डेट डालें, ठीक है। जब ये डाल दीजिएगा उसके बाद इसको भरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये डीडी के लिए बनाया गया, ठीक है। तो ऑनलाइन के लिए यही, अगर आपने डीडी बनाया है तो डीडी का नंबर यहाँ पर आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको तो रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई आप लोग ऑनलाइन ही पेमेंट कर दो, ठीक है। और जो आप पेमेंट किए हैं उसका रिसिप्ट आपको रखना है, ठीक है, प्रिंट आउट निकलवा लेना। मैं बताऊँगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट करना। उसके बाद आपको यहाँ पर जो आपका पासपोर्ट में एड्रेस है वो डाल देना है, total mobile number, pin code, email ID, और यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है। और जो आपने पासपोर्ट में साइन है जो आपका, वही साइन यहाँ पर आपको कर देना है, ठीक है। पासपोर्ट में जो आपका साइन और जो आपका पासपोर्ट में साइन है सेम साइन वहीं पर यहाँ पर कर देना है, ठीक है। करने के बाद ये आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। अब देखिए, अब एडमिट कार्ड के लिए ये आपको फिलअप करना पड़ेगा, वही सेम आपको September डाल देना है, एग्ज़ाम सेंटर डाल देना है, यहाँ पर फोटो चिपका देना है, किस किस में आप फेल हुए हैं उस पर इस तरह टिक आउट मार देना है, ठीक है। मारने के बाद पासपोर्ट में जो आपका नाम है वो आपका डेट ऑफ बर्थ, आपको endorse number, candidate code, candidate code वही मैंने आपको बताया कि एडमिट कार्ड अपना निकालिए, उसमें सिर्फ लिखा होगा कोड नंबर, तो वही आपको यहाँ पर डाल देना है। पासपोर्ट नंबर डाल देना है, रोल नंबर छोड़ देना है, कॉलेज द्वारा भरा जाएगा, यानी जो रोल नंबर आपको अलॉट होगा। यहाँ पर आपको सेम वही साइन करना है पासपोर्ट में जो है। होने के बाद आपको बस इतना ही चीज़ करना है। इतना चीज़ करने के बाद आपको इसको क्या करना है, तो ये फॉर्म को फिलअप करने के बाद देखिए मैं आपको बोलूँगा कि ये फॉर्म को ब्लैक पेन से फिलअप करेंगे तो बेटर होगा अकॉर्डिंग टू ब्लू पेन, ठीक है। तो ब्लैक पेन का यूज करें क्योंकि ब्लैक पेन से ज़्यादा माने डार्क आता है तो कोई दिक्कत नहीं होता। ये सब दो फोटो आपको लगाना है, एक फ़ोटो यहाँ पर लगाना है वाइट शॉर्ट वाइट बैकग्राउंड का, ठीक है, बेटर रहेगा, एक यहाँ पर आपको लगाना है, ठीक है। ये होने के बाद इसके साथ साथ आपको पासपोर्ट का colour print out, colour print out लगाएंगे तो बेस्ट रहेगा क्योंकि अभी कलर प्रिंट आउट ही चल रहा है। पासपोर्ट का कलर प्रिंट आउट लगाइएगा और जो आपने पेमेंट किया है पेमेंट का रिसीप्ट भी लगा दीजिएगा, ताकि मान लीजिए कि पेमेंट वगैरह फेल्ड होगा तो वो लोग देख पाएंगे। ये दो चीज़ें करने के बाद आपको इन्वेलप में पैक कर देना है और पैक करने के बाद आपको जो मैंने एड्रेस पिछली वीडियो में बताया है, मैंने पीछे बताया था, उसी एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट कर देना है। करने के बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अब बहुत लड़के मेरे से फिर ये क्वेश्चन पूछेंगे कि भाई September में एग्ज़ाम कब होगा, तो देखिए भाई मेरे को थोड़ी पता है कि September में एग्ज़ाम कब होगा। जैसे नोटिस आएगा और जो भी नोटिस आता है इसी वेबसाइट पर आता है, board of examination seafarer trust, तो वहाँ पर जाकर आप आराम से देख सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब होगा। और दोस्तों सिर्फ फॉर्म भरने से नहीं होता है, प्रिपरेशन करने से भी होता है। तो आप जिस तरह फॉर्म मेहनत से भर रहे हैं उसी तरह इससे भी ज़्यादा मेहनत लगाकर आप अपना क्या करें तो एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करें और अच्छा से पास करें।
और दोस्तों फिर से मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि बहुत लड़कों का यही कमेंट है कि भाई यही फॉर्म है कि नहीं, तो मैं आपको एक बार बोल देता हूँ कि आप एक बार कॉलेज से कंफर्म कर लें। अगर कॉलेज बोलते हैं कि हाँ फॉर्म भर दो तो आप भर दीजिए, अगर कॉलेज कुछ नहीं बता रहे हैं तो आपको तो ये फॉर्म भर देना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको उस दफ़ा भी बोला है कि मेरे को लड़के तीन चार लड़के ने फॉर्म फिलअप करके बढ़िया से करके स्पीड पोस्ट करके मेरे को दिखाया है कि हाँ भाई यही फॉर्म है, आप वीडियो बना दो, तभी मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में मेरे से कोई भी मिस्टेक हुआ हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि कमेंट करें ताकि मैं इसे सुधारने की कोशिश करूं, क्योंकि भाई आप ही लोग बताइएगा, आप ही के अकॉर्डिंग तो मेरे को चलना है। तो thank you so much for watching this video. और दोस्तों जो मेरा दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि उस चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वहाँ पर भी अच्छा से डिफेंस का तैयारी कराया जा रहा है। तो thank you so much for watching this video, thank you everyone.